भारतीय जनता पार्टी का आज घर घर संपर्क अभियान प्रारंभ हो गया है और इसके अंतर्गत हमारे समस्त भारतीय जनता पार्टी के नेता एवं पदाधिकारी घर घर जाकर एक बार फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए वोट मांग रहे हैं। हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की 10 साल की उपलब्धियों पर लेकर एक पत्रक जो है वो हम घर घर वितरित कर रहे हैं। एक स्टिकर जो है हम लोगों की अनुमति के साथ उसको जो है लोगों के घरों पर लगा रहे हैं और साथ में किस प्रकार से प्रधानमंत्री ने देश को किस तरह एक विश्व शक्ति बनाया, विश्व मित्र बनाया और एक शक्तिशाली देश बनाया, उसके बारे में हम प्रचार भी कर रहे हैं। हम भारतीय जनता पार्टी की ओर से जन समर्थन मांग रहे हैं और इसलिए मांग रहे हैं क्योंकि जिस प्रकार से रिफॉर्म और के हिसाब से जो है वो देश काम कर रहा है और किस प्रकार से जो है हमारा देश एक ग्यारहवीं अर्थव्यवस्था से पांचवीं अर्थव्यवस्था बना, एक आत्मनिर्भर भारत बना, एक एक्सपोर्ट का महागुरु बना, विश्व गुरु की ओर पर प्रस्त हुआ। इसके बहुत बड़े एग्जाम्पल जो है पूरे हिंदुस्तान में और himachal pradesh में भी हमारे पास है। वहाँ पर यूनिटी ऑफ जो लिबर्टी ऑफ स्टैचू है वो बना है। उसके उपरांत जो है आपके घर, हर घर से नल जो है वो हर घर में जो है वो नल प्रदान हुआ है। और इसी प्रकार से अनगिनत योजनाएँ जो हैं वो प्रधानमंत्री जी की देश में और प्रदेश में चल रही है, जिसका लाभ जो है वो एक एक व्यक्ति को हुआ है। हम घर घर जाके इसी के बारे में अवगत करा रहे हैं और हम यहाँ से जो प्रत्याशी है सुरेश कश्यप जी, उनके लिए भी वोट मांग रहे हैं। और इस बारी हमें लगता है कि जिस प्रकार से लोग आगे बढ़ चढ़ के आ रहे हैं, इस बारी भी हम himachal pradesh में चार की चार जीतेंगे और देश में हम भारतीय जनता पार्टी 370 से 400 पार जानी निश्चित है।
आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए,
और चाहेंगे?
कांग्रेस जो है वो लगातार करती आती है और कोई आधार नहीं है। अगर आप देखेंगे कि कांगड़ा का जो इनका कैंडिडेट है वो इनको बाहर से भेजना पड़ा, इनके पास कोई कैंडिडेट ही नहीं था। अगर आप देखेंगे कि मंडी के अंदर जो है वहाँ पर जो है Shimla ग्रामीण से जो है प्रत्याशी रहे और साथ में जो है वहाँ से मंत्री उनको भेजा गया और Shimla में जो है वो सिटिंग विधायक को जो है चुनाव लड़ाया गया। पहले कहते थे कि हम सिटिंग विधायकों को नहीं लड़ाएँगे, इस बात से पलटे। दूसरी बात हम तो इनसे पूछना चाहते हैं कि आपके पास प्रदेश की पंद्रह महीने की उपलब्धियाँ क्या है। इनको हमने बार बार गिनाया है कि कुप्रबंधन इनकी सबसे बड़ी उपलब्धि है। जो केंद्र से ये आपदा का रोना रोते हैं, हम बार बार कहते हैं कि 1800 करोड़ की राशि केंद्र से आई, दो सौ इक्यावन करोड़ की राशि जो है वो आपने himachal pradesh की जनता से जो है वो आपने एकत्रित करी, पर 2000 करोड़ की राशि में से आप जो है उसमें से पूरा पैसा भी नहीं खर्च पाए।
आपने पंद्रह महीने सोलह महीने की सरकार में पच्चीस हज़ार करोड़ का लोन ले लिया। आपने जितनी भी यहाँ पर विकास कार्य चल रहे थे, माननीय जयराम ठाकुर जी की जो सरकार थी भारतीय जनता पार्टी की, उसमें आपने उसको रोक दिया, आपने विकास को अवरुद्ध करा दिया, आपने एक सड़क तक नहीं बनाई। यहाँ तक कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना और बाकी योजनाओं के जो है 1200 करोड़ रुपए की राशि जो है वो केंद्र को वापस चलेगी और केंद्र जो आपको 10,000 करोड़ रुपए की ग्रांट अभी भेजी है वो आप उसके बारे में चर्चा ही नहीं करते हैं। तो इस प्रकार का झूठा प्रचार करना जो है वो आपके रग रग में है और जनता जानती है कि आप झूठ बोल रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी निष्ठापूर्वक जो है धरातल पर काम करती है।